तो इस वीडियो में जो हम हीरो ISL का मैच कवर करने वाले हैं वो रहेगा Jamshedpur FC versus Bengaluru FC के बीच। मैच का वेन्यू होगा न्यूट्रल गोवा। रात में 7:30 PM पे मैच स्टार्ट होने वाला है। तो दोस्तों बात करें जमशेदपुर FC और बेंगलुरु FC के इस न्यू सीजन की, तो जमशेदपुर ने न्यू सीजन बहुत ज़्यादा इंप्रेसिव स्टार्ट इन्होंने किया है अभी तक। और अभी अगर आप पॉइंट्स टेबल देखेंगे तो ये टॉप 3 में बहुत बहुत अच्छा खेल रहे हैं। थर्ड पोजीशन में 6 में 3 विक्ट्रीज हैं, 2 ड्रॉज हैं, सिर्फ एक मैच ये हारे हैं। बहुत अच्छे 13 गोल स्कोर किए, 8 इन्होंने गोल कंसीड कर दिए और 11 इनके पॉइंट है। और अगर ये आज का मैच जीतेंगे तो ये मुंबई सिटी FC के बहुत ज़्यादा क्लोज आ जाएंगे, फिर इनका जो प्लेऑफ्स में पहुंचने की राह है वो भी बहुत ज़्यादा आसान हो सकती है। तो ये मैच जमशेदपुर FC के लिए इंपॉर्टेंट होने वाला है। जिस तरह की वो फॉर्म में मुझे लग रहा है कि इस मैच में वो एक बहुत अच्छा फुटबॉल खेल सकते हैं। फिलहाल बेंगलुरु FC आप देखेंगे उतना अच्छा सीजन नहीं जा रहा है अभी तक, बिल्कुल ही इनके प्लेयर्स फॉर्म में नहीं दिखे हैं। साथ में सिर्फ एक विक्ट्री है, 2 ड्रॉज हैं और 4 इनकी लॉसेस हैं। 11 गोल इन्होंने स्कोर किए जो कि ठीक ठाक है, बट डिफेंसिव वाइज ये टीम खराब है। 15 गोल इन्होंने कंसीड कर दिए, सिर्फ 5 इनके पॉइंट है। और यहाँ पे बेंगलुरु FC को भी ये मैच भी है जीतने के लिए, मतलब ये टीम भी जाएगी, क्योंकि अगर अभी भी वो पॉइंट्स ड्रॉप करेगी तो ये जो टॉप 4 है ना, इसकी रेस उनके लिए ऑलमोस्ट खत्म हो जाएगी, because अब ज़्यादा टाइम नहीं बचा, 10-12 मैचेस ही बचे हैं। तो अब यहाँ पे बेंगलुरु FC को भी अच्छा खेलना होगा अगर उनको टॉप 4 के लिए क्वालिफाई करना है। फिलहाल मैं आपको रिसेंट फॉर्म दिखाता हूँ। लास्ट 3 मैचेस आप देखेंगे, बेंगलुरु 2 लगातार लॉसेस हैं, हैदराबाद 1-0, 2-0, 2-1 FC Goa, लेकिन पिछले मैच में उन्होंने एक ड्रॉ खेला 3-3 का ATK Mohan बगान से, तो ठीक ठाक सी फॉर्म है, कोई बहुत अच्छी फॉर्म नहीं है। लेकिन जमशेदपुर की फॉर्म बहुत अच्छी है, 2-1 से उन्होंने ATK Mohan बगान को हराया, बट 4-2 से उनको मुंबई सिटी FC जैसी टॉप साइड ने हराया। कोई खराब बात नहीं है, मुंबई सिटी FC बहुत बड़ी साइड है। पिछले मैच में लेकिन उन्होंने 4-0 से उड़ीसा FC को थ्रैश कर दिया, तो इससे आपको पता चलता है कितनी अच्छी फॉर्म में जमशेदपुर है। लास्ट 3 मैचेस में 2 बड़ी टीम्स को हराया और एक बड़ी टीम के अगेंस्ट अच्छी फाइट करी, बट अनफॉर्चुनेटली वो हार गए। फिलहाल इस मैच की बात करें, फेवरेट्स ऑब्वियसली जमशेदपुर FC होने वाली है, जिस तरह का फुटबॉल खेल रहे हैं उनके प्लेयर्स फॉर्म में। बट दोस्तों ये ISL है, उलटफेर होते हैं ISL में। कल ही आपने देखा मुंबई सिटी FC Kerala blaster से हार गई, जहां पे वो क्लियर कट फेवरेट थे मुंबई। तो ऐसे उलटफेर ISL में होते रहते हैं। तो स्मॉल लीग में तो हम जमशेदपुर को ही फेवर करके अपनी टीम बनाएंगे, बट अगर हम ग्रैंड लीग खेलेंगे जिसकी मैं 8 GL team post करूंगा इस मैच की, तो उसमें कुछ कॉम्बिनेशन में बेंगलुरु FC favour के भी ले जाऊंगा। अगर उलटफेर होता है वो कॉम्बिनेशन हमारे वर्क कर सकते हैं। फिलहाल स्मॉल लीग में हम जमशेदपुर को ही फेवर करके अपनी टीम बनाने वाले हैं। अभी के लिए प्रोबेबल लाइनअप पे आते हैं, उससे पहले एक बार रिमाइंड दिला दूं, इस मैच की 8 ग्रैंड लीग और एक फाइनल स्मॉल लीग टीम आपको हमारे Telegram Channel में मिलेगी। उसका लिंक या तो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा या आपको मिलेगा टॉप पिन comment में, वहां से जुड़ के आप मेरे Telegram Channel से ज्वाइन कर सकते हैं। 4300 के आसपास सब्सक्राइबर वाला चैनल आपको मिल जाएगा। तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स या टॉप पिन comment में जाइए, Telegram Channel से जरूर से जरूर ज्वाइन हो जाइए इस मैच की 8 ग्रैंड लीग और एक फाइनल स्मॉल लीग टीम के लिए। अब हम आते हैं प्रोबेबल लाइनअप पे। पहले हम बात कर लेते हैं फेवरेट्स, जो कि Jamshedpur FC हैं। तो ये फेवरेट्स होंगे, इनके हम मैक्सिमम प्लेयर पिक करेंगे स्मॉल लीग में यानी कि 7, और अपोनेंट के पिक करेंगे सिर्फ 4 प्लेयर। तो लीमा थोड़े से यहाँ पे डाउटफुल है, I think शायद स्टार्ट ना करे, और ये एक बहुत मेन प्लेयर है मिडफील्ड में इनके, तो देखते हैं। बाकी रहनेश टीपी इनके गोलकीपर होने वाले हैं, 4 इनके डिफेंडर होंगे, लालदियाना रेंटलाई, एली साबिया, पीटर हार्टली और रिकी लालम मावा। अभी के लिए किसी एक टीम को क्लीन शीट के लिए बैक करना होगा, Jamshedpur FC को करूंगा, because जो बेंगलुरु एफसी है उनका अटैक जो है ना बहुत इनकंसिस्टेंट है। एक मैच में 3 गोल मार रहे हैं, अगले मैच में वो गोल नहीं मार पा रहे, तो ऐसा अटैक है। तो अभी के लिए क्लीन शीट मेरे अकॉर्डिंग किसी एक की आ सकती है, वो जमशेदपुर है। और इन्होंने अभी तक डिफेंसिव वाइज भी बहुत इंप्रेसिव परफॉर्मेंस किया है, इनके अगेंस्ट गोल मारना ईजी नहीं रहेगा बेंगलुरु एफसी के लिए। तो फिलहाल इन 4 में मिनिमम 3 तो मेरे अकॉर्डिंग आप श्योरली पिक कर लीजिए, आप चारों भी पिक कर सकते हैं। अब यहाँ पे एक चेंज हो सकता है ना, जैसे आप जानते हैं 4 ही फॉरनर्स अलाउड हैं एक 11 में, तो यहाँ पे क्या होगा ना, अगर लीमा खेलते हैं तो लीमा आ जाएंगे मिडफील्ड में, फिर साबिया I think इनको स्टार्ट नहीं मिलेगा क्योंकि 4 ही फॉरनर अलाउड है। ग्रेग स्टीवर्ट हो गए, वास्कस हो गए, फिर थर्ड लीमा होंगे, फोर्थ हार्टली होंगे। बट अभी के लिए जो रूमर्स आ रहे हैं उसके अकॉर्डिंग लीमा डाउटफुल है, तो साबिया हार्टली दोनों खेलेंगे। तो फिलहाल इनके डिफेंस में मेरी टॉप 2 चॉइस रहने वाले हैं दोस्तों। उसका मेन रीजन है ना, कुछ भी डिफेंसिव पॉइंट नहीं देंगे, बट कॉर्नर में एक हेडेड गोल मार देंगे, आपने पिक नहीं किया, वहीं पे आपका गेम खत्म हो जाएगा। तो दोनों हेडर्स में बहुत सॉलिड है। पिछले मैच में हार्टली ने हेडेड गोल मारा जो 4-0 की विक्ट्री है। सेकंड मिनट में 2 हेडेड गोल ऑलरेडी मार चुके हैं और एक गोल ऑलरेडी साबिया भी स्कोर कर चुके हैं। फिलहाल इनका सिलेक्शन भी आई है, तो ये दोनों मेरी टॉप 2 चॉइस रहने वाले हैं और ठीक ठाक पासिस के थोड़े बहुत डिफेंसिव पॉइंट भी है देंगे। अगर आपको कोई एक ड्रॉप करना है, यहाँ पे आपका 50-50 कॉल रहेगा। लिकी लालमावा और लालदियाना रेंटलाई में किसी एक को अपने अकॉर्डिंग ड्रॉप कर सकते हैं। दोनों ने अभी तक ठीक ठाक किया है, दोनों डिफेंसिव ऑफेंसिव वर्क कर रहे हैं, तो ये पूरा लक वाइज डिपेंड करेगा कि इन दोनों में कौन आपको ज़्यादा पॉइंट देगा, कौन कम पॉइंट देगा। तो यहाँ पे थोड़ा लक का फैक्टर आ जाता है। तो अभी के लिए वैसे तो मैं चारों पिक करना हूँ, बट आप यहाँ पे अपना कॉल ले सकते हैं रिकी लालमवाविया या लालदियाना रेंटलाई में किसी एक को ड्रॉप करने का। अब अगर साबिया नहीं खेले तो क्या होगा, मिडफील्ड में लीमा आ जाएंगे, तो यहाँ पे नरेंद्र गहलोत खेलेंगे। उस केस में आप हार्टली, रिकी और लेंथलाई तीनों को पिक करके नरेंद्र गहलोत को ड्रॉप कर सकते हैं। ये आप अपने उसमें चेंज कर सकते हैं अगर यहाँ पे एली साबिया के बदले नरेंद्र गहलोत खेलते हैं। अब डिफेंसिव मिडफील्ड में प्रणय हल्दर और जितेंद्र सिंह खेलेंगे, यानी कि जीतू हल्दर आप इग्नोर कर सकते हैं, कुछ ज़्यादा खास किया नहीं। जीतू अगर आप एक लो स्कोरिंग मैच एक्सपेक्ट कर रहे हैं आप अपनी टीम में कंसीडर कर सकते हैं, डिसेंट डिफेंसिव पॉइंट देते हैं, कभी कभी असिस्ट वगैरह कर देते हैं। मैं मस्ट पिक नहीं कह रहा हूँ, एक ऑप्शन आपके लिए मिडफील्ड से हो सकते हैं। लैंड डोंगल अभी तक अच्छा गया है, बट दिक्कत क्या है ना, ये फॉरवर्ड सेक्शन में लिस्टेड है, वहाँ पे हमारे पास बहुत सारे ऑप्शन है, कम से कम 5 या 6 ऑप्शन है। अगर सुनील छेत्री भी स्टार्ट करते हैं, पिछले मैच में उन्होंने नहीं किया, तो इस वजह से अभी के लिए डोंगल के लिए मेरे पास स्मॉल लीग में स्पेस नहीं है, स्पॉट नहीं बच पा रहा, तो मैं इनको ग्रैंड लीग में ट्राई करूंगा। डोंगल ने अभी तक 3-4 मैचेस खेले, उसमें एक में गोल मारा है, लेकिन बाकी जो मैचेस में उन्होंने गोल असिस्ट नहीं किया, उसमें अच्छे पॉइंट नहीं दिए हैं, ये भी एक चीज़ है। तो अभी के लिए डोंगल एक ग्रैंड लीग पिक होंगे, स्मॉल लीग में इग्नोर करने वाला हूँ। कोमल ठटाल मिडफील्ड में एक बहुत अच्छे ऑप्शन हो सकते हैं, जब भी ये खेलते हैं इनके पास बॉल आती है, आप देखना कुछ ना कुछ ट्रिक्स टर्न्स वगैरह करके कैसे ना कैसे मतलब चाहते हैं कि गोल असिस्ट हो। एक अच्छे प्लेयर मुझे लगे, क्वालिटी है, पोटेंशियल है, गोल असिस्ट कर सकते हैं, तो कोमल ठटाल अभी के लिए मैं पिक करूंगा। बट अगर ऑफ डे जाता है सब्स्टिट्यूट भी हो सकते हैं, ये भी है। लेकिन अभी के लिए अगर लीमा होंगे तो मेरी नंबर 1 चॉइस रहेंगे मिडफील्ड में, अगर लीमा नहीं हुए ये मिडफील्ड 4 रहा तो मेरी कोमल ठटाल रहेंगे नंबर 1 चॉइस, जो अभी अच्छा कर रहे हैं और सिलेक्शन भी अच्छा है। ग्रेग स्टीवर्ट इस टीम के हीरो हैं, पिछले ही मैच में इन्होंने हैट्रिक मारी, रेंजर से आए हैं स्कॉटिश लीग से, और अभी हीरो ISL के one of the best player है करेंटली, जो फॉर्म में चल रहे हैं। 4 गोल 4 असिस्ट ऑलरेडी कर चुके हैं 5-6 मैचेस में, और पिछले मैच में हैट्रिक मारी है, तो एक डिफॉल्ट कैप्टनसी ऑप्शन होते हैं। और आपने हैट्रिक देखी होगी इनके पिछले मैच में, तीनों ही गोल आउटस्टैंडिंग थे, क्या बेहतरीन तीनों गोल मारते। एक फ्री किक में गोल था, एक ओपन प्ले से गोल था और एक गोल और था। तो ग्रेग स्टीवर्ट मस्ट पिक रहने वाले हैं और सारी कॉर्नर किक, फ्री किक सब चीज़ यही लेते हैं इस टीम की, तो एक डिफॉल्ट कैप्टनसी ऑप्शन होंगे इस मैच में। वास्कस ये भी एक बहुत बहुत इंपॉर्टेंट प्लेयर है। जब आपने सीजन स्टार्ट करा होगा तो आपको मतलब स्टार्ट होने से पहले आपको यही लग रहा होगा कि वास्कस इस सीजन इनके टेलिस्मैन होंगे, बट ग्रेग स्टीवर्ट ने थोड़ा सा इनको अंडर शेडो कर दिया है। लेकिन वास्कस भी एक बहुत क्वालिटी प्लेयर है, पिछले मैच में बहुत चांसेस मिले, एक दो इन्होंने मिस भी किए, बट इनको हम अंडर एस्टिमेट इनको भी नहीं कर सकते। पास्ट में इन्होंने 2 सीजन्स में बहुत गोल मारे हैं ISL में, तो वास्कस भी मस्ट पिक रहेंगे अगर आप जमशेदपुर फेवर कर रहे हैं। Greg captain, Vasquez vice captain, एक अच्छा कैप्टन वाइस कैप्टनसी कॉम्बिनेशन होगा इस मैच में। अगर आपको लग रहा है कि वास्कस फ्लॉप जाएंगे तो आप इनको इग्नोर करके फिर अपोनेंट से क्लेटन और छेत्री या क्लेटन और प्रिंस इबारा दोनों को पिक कर सकते हैं। बट अभी के लिए मैं ग्रेग स्टीवर्ट के साथ वास्कस को श्योरली पिक करूंगा फॉरवर्ड सेक्शन में, because मेरे अकॉर्डिंग जमशेदपुर FC एक फेवरेट होने वाली है। तो ये जमशेदपुर FC की प्रोबेबल 11 थी। लगभग सभी चीज़ें मैंने यहाँ से डिटेल में एक्सप्लेन कर दी। फ्री किक वगैरह, कॉर्नर किक सब ग्रेग स्टीवर्ट लेते हैं। पेनाल्टी में अभी मैं 50-50 हूँ, क्योंकि वास्कस पहले पेनाल्टी टेकर है, लेकिन जिस तरह की फॉर्म में स्टीवर्ट है ये भी ले सकते हैं, तो अभी के लिए इनमें 50-50 कॉल रहने वाले हैं। फिलहाल ये अभी तक के इनके इस सीजन के स्टेट हैं हीरो ISL के लिए। अभी के लिए अपोनेंट की बात करने से पहले एक बार फिर से रिमाइंड दिला देता हूँ, इस मैच की 8 ग्रैंड लीग और एक फाइनल स्मॉल लीग टीम आपको मिलेगी हमारे Telegram Channel में। उसका लिंक या तो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा या आपको मिलेगा टॉप पिन कमेंट में, वहां से जुड़ के आप मेरे Telegram Channel से ज्वाइन कर सकते हैं। 4300 के आसपास सब्सक्राइबर वाला चैनल आपको मिल जाएगा। तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स या टॉप पिन कमेंट में जाइए, Telegram Channel से जरूर से जरूर ज्वाइन हो जाइए। अब हम बात करते हैं अपोनेंट बेंगलुरु FC की। तो सबसे बड़ा लॉस क्या है, रोशन जो बहुत अच्छी फॉर्म में चल रहे हैं, इनके राइट बैक वो सस्पेंडेड है, किंग और ऑगस्टियन बाहर हैं। तो इनकी 11 देखते हैं।
गुरप्रीत सिंह संधू इनके गोलकीपर होने वाले हैं, अच्छे सेव्स कर सकते हैं, इनको मैं रिकमेंड करूंगा। 4 इनके डिफेंडर है, रोशन नहीं है तो उनके प्लेस में पराग सिवास खेलेंगे, प्रतीक चौधरी है, एलन कोस्टा है और अजीत कुमार है। पिछले मैच में क्या हुआ था, आशिक कुरुनियान एज लेफ्ट विंगर खेले थे, बट यहाँ पे रूमर्स आ रहे हैं आशिक कुरुनियान आज बेंच होंगे, उनके प्लेस में वापस सुनील छेत्री 11 में वापस आएंगे और लेफ्ट बैक में अजीत कुमार खेलेंगे। फिलहाल अगर ये बैक फोर खेलता है, मेरे को किसी पे भी ट्रस्ट नहीं है। स्टिल अगर किसी एक के साथ जाना है, एलन कोस्टा मेरी चॉइस रहेंगे। डिफेंसिव वर्क नहीं करते बट हेडर्स में अच्छे हैं। जब भी कॉर्नर सेट पीसेस होता है, बेंगलुरु का कोई भी प्लेयर होगा, इनको छेत्री, प्रिंस इबारा, इन प्लेयर्स को ही ढूंढता है, तो कोस्टा एक इंपॉर्टेंट ऑप्शन हो सकते हैं। अगर आपको पिक करना है तो इनके डिफेंस से आप इनके साथ जा सकते हैं, बट अगर इनका गोल वगैरह नहीं आता उतने पॉइंट ये नहीं देते, अगर गोल और क्लीन शीट वगैरह इनकी नहीं आएगी। स्टिल अगर आपको किसी को पिक करना है आप इनके साथ जा सकते हैं। अगर रोशन होते हो मेरी पहली चॉइस रहते, लेकिन वो सस्पेंडेड है इसलिए उनको पिक नहीं कर पाया। अजीत कुमार ने कुछ कुछ मैचेस में अच्छा किया बट कंसिस्टेंसी नहीं है, लेकिन कोस्टा के बाद मेरी सेकंड चॉइस यही रहने वाले हैं। फिलहाल मैं जमशेदपुर हैवी डिफेंस लेके जा रहा हूँ, तो मैं यहाँ मैक्सिमम एक ही पिक करूंगा, एक भी डिफेंडर इनका पिक नहीं करूंगा स्मॉल लीग में, बट ग्रैंड लीग में आप चारों को ट्राई कर सकते हैं बेंगलुरु फेवर वाली टीम में। सुरेश सिंह वंगजम कुछ ज़्यादा खास अभी तक इस न्यू सीजन में नहीं किया और पिछले के पिछले मैच में एक रेड कार्ड भी खाया, तो अभी के लिए इनको पिक नहीं कर रहा हूँ। ब्रूनो रेमिराज मस्ट पिक रहेंगे, ये प्लेयर लगभग हर मैच में अच्छे डिफेंसिव पॉइंट दे रहे हैं, तो ब्रूनो रेमिराज मेरी टॉप चॉइस रहेंगे इनके मिडफील्ड सेक्शन में, सिलेक्शन भी इनका काफी ज्यादा हाई है। दानिश फारूक पिछले मैच में एक अच्छा हेडेड गोल इन्होंने मारा, मिडफील्ड से अच्छे ऑप्शन हो सकते हैं, तो इनको भी आप कंसिडर कर सकते हैं। ठीक ठाक डिफेंसिव वर्क भी कर रहे हैं और ऑफेंसिव कंट्रीब्यूशन भी देना है, और अगर गोल असिस्ट कर दिया वो हमारे लिए बोनस होगा, तो अभी के लिए मैं इनको भी यहाँ पे कंसिडर करूंगा मिडफील्ड सेक्शन से। मैं मस्ट पिक नहीं कर रहा हूँ बट एक अच्छे ऑप्शन आपके लिए हो सकते हैं। अब दिक्कत क्या है, ये क्लेटन सिल्वा हो गए, छेत्री हो गए, प्रिंस इबारा हो गए, तीनों फॉरवर्ड सेक्शन में लिस्टेड हैं, साथ में वास्कस और ग्रेग स्टीवर्ट, उन दोनों को हम पहले ही पिक कर रहे हैं, तो इन तीनों में हमें एक ही पिक करना होगा, दो बड़े प्लेयर ड्रॉप करने होंगे। अगर हम इन फॉर्म जाते हैं, सब चीज सिनेरियोज के अकॉर्डिंग जाते हैं, तो क्लीटन सिल्वा यहाँ पे इंपॉर्टेंट हो जाते हैं, because selection भी आई है, इन फॉर्म भी है, ऑलरेडी 4 गोल 2 असिस्ट कर चुके हैं, तो क्लीटन सिल्वा मस्ट पिक रहेंगे। अभी के लिए मैं इनको रिकमेंड करूंगा, बट अगर आपको रिस्क लेना है आप सुनील छेत्री को भी कर सकते हैं। सीजन बिल्कुल अच्छा नहीं गया, 2 पेनल्टी भी मिस कर चुके हैं, एक भी गोल नहीं आया, बट सुनील छेत्री एक इंडियन लीजेंड है, आप सभी जानते होंगे, इनको हम अंडर एस्टिमेट नहीं कर सकते, कभी भी फॉर्म में आगे हैट्रिक मार देंगे, इतना बड़ा प्लेयर है, बट अनफॉर्चुनेटली मैं इनको पिक नहीं करूंगा। मेरा काम है आपको सेफ टीम देना, तो मैं यहाँ पे क्लीटन सिल्वा को ही रिकमेंड करूंगा जो ज़्यादा अच्छी फॉर्म में है। बट अगर आप रिस्क टेकर हैं आप क्लीटन सिल्वा ड्रॉप करके सुनील छेत्री ले सकते हैं, या आपको लग रहा है वास्कस फ्लॉप जाएंगे, because Greg Stewart तो ड्रॉप मत करना, 100% पिक करना, तो आप वास्कस ड्रॉप करके क्लीटन सिल्वा सुनील छेत्री दोनों को पिक कर सकते हैं। अभी के लिए मैं स्मॉल लीग में नहीं पिक कर रहा हूँ, बट ग्रैंड लीग में मैं इनको श्योरली ट्राई करूंगा, एक बेंगलुरु फेवर वाली टीम में कैप्टन वाइस कैप्टन भी ट्राई करूंगा। प्रिंस इबारा भी अच्छा प्लेयर है, बट वही वाली बात है, स्पॉट नहीं बच रहा। पिछले मैच में इन्होंने हेडेड गोल मारा है, क्वालिटी इनके पास भी है, बट इनको भी मैं अभी के लिए ग्रैंड लीग में ट्राई करने वाला हूँ। फिलहाल ये बेंगलुरु एफसी की प्रोबेबल 11 थी, लगभग सभी चीजें मैंने यहाँ से भी एक्सप्लेन कर दी। पेनाल्टी का कोई इश्यू नहीं है क्योंकि छेत्री 2 पेनाल्टी मिस कर चुके हैं, पिछले मैच में क्लेटन ने लिए, इन्होंने पेनाल्टी में स्कोर किया था, तो अब 50-50 हो गया है, बट I think अभी भी छेत्री को लेनी चाहिए यहाँ पे पेनाल्टी भी। फिलहाल ये अभी तक के इनके सीजन के स्टेट हैं हीरो आईएसएल के। अभी के लिए जो मेरी प्रिडिक्शन है, मैं एक 2-0 या एक 2-1 Jamshedpur FC victory के साथ जा रहा हूँ स्मॉल लीग में। फिलहाल ये मेरी डेमो रफ टीम है। गुरप्रीत सिंह संधू मेरे गोलकीपर हैं। चारों मैंने जमशेदपुर के डिफेंडर लिए, कोमल ठटाल लिए, ग्रेग स्टीवर्ट कैप्टन और वास्कस मैंने पिक किए। अगर यहाँ पे लीमा पिक खेलते हैं मिडफील्ड में, मे भी मैं ठटाल के प्लेस में लीमा ले सकता हूँ, या यहाँ पे नरेंद्र गहलोत खेलेंगे उनके प्लेस में लीमा ले सकता हूँ। यहाँ मैंने दानिश फारूक लिए, ब्रूनो रेमिरास और क्लेटन सिल्वा मैंने लिए। छेत्री का मैंने बता दिया, आप पिक कर सकते हैं अपने अकॉर्डिंग। क्लेटन सिल्वा को ड्रॉप करने का रिस्क लेते हैं या आपको लग रहा है वास्कस फ्लॉप जाएगा, आप छेत्री को पिक कर सकते हैं। कैप्टन ग्रेग स्टीवर्ट है। अगर आप जमशेदपुर फेवर कर रहे हैं, वास्कस से वाइस कैप्टन रहेंगे। अगर आपको लग रहा है अपोनेंट मारेगा, क्लेटन सिल्वा को भी वाइस कैप्टनसी दे सकते हैं। फिलहाल ये डेमो रफ टीम थी। इस मैच की 8 ग्रैंड लीग और एक final small league team line up आने के बाद Telegram चैनल में पोस्ट करूंगा, उसका लिंक है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, जरूर से जरूर ज्वाइन कर लीजिए।